हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए salwar ki cutting. sada salwar ki cutting है। इसकी लंबाई जो है वो 36 इंच है और बेल्ट की लंबाई 9 इंच रखते हैं और उसकी जो ढिलाई होती है वो 19 इंच रहेगी और इसके पैचे हैं वो 12 इंच रहेंगे और इस पैचों की जो चौड़ाई है वो 1 इंच की रहेगी। देखिए इस तरह से कपड़े को हम 4 पल्लों में बिछा लेंगे। ये 4 पल्ले हैं और इसके जो बेल्ट के लिए हम साइड से काटते हैं, जो साइड वाले पल्ले निकलते हैं उसकी लंबाई 11.5 इंच रहेंगी इस तरह से। और दो ही निशान लगाएंगे हम और इन निशानों के हिसाब से सीधा काटेंगे इस तरह से। ये देखिए 4 पल्ले हैं, मतलब 2 पल्ले हैं इसमें, ये साइड से पल्ले आते हैं। ये साइड वाले पल्ले हमारे कट चुके हैं। अब हम इसे सीधा करेंगे। इसमें से 4 हैं तो इसे 2 पल्ले रहने देंगे, 2 हटा लेंगे इस तरह से। ये हमने डबल रखा है कपड़ा। अब हम इसकी जो बेल्ट है वो निकालेंगे। इस तरह से बिछाने के बाद इसकी बेल्ट की जो लंबाई है वो 9 इंच रहेगी, ताकि 2 इंच फोल्ड हो जाए और 6 इंच तैयार आ जाए और 1 इंच जो आधा इंच होती है वो दबाव में चला जाता है। इस तरह से निशान लगा लेंगे हम सीधा और इसे भी कट कर लेंगे। इसकी लंबाई 17 है तो इसमें जोड़ लगेगा, 19 इंच रहेगी इसकी बेल्ट। अब हम कपड़े को एक साइड से रखेंगे कटे हुए और इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह से फोल्ड करते हैं, ऊपर की ओर किनारे हैं और इधर नीचे की ओर है। इन्हें बराबर से मिलाएंगे। इस तरह से बराबर से मिलाकर हम इसकी लंबाई जो है, इसकी लंबाई नापेंगे। अब हम इस तरह से हमें 30 इंच पर ये कटिंग कर लेना है इसके क्रॉस वाले पल्ले इस तरह से। अब हमें इसकी जो नीचे की मोरी की तरफ चौड़ाई जो है वो 2 इंच रखेंगे इस तरह से। अब हम इसके अपोजिट साइड पर इसी तरह से नापेंगे।
इस तरह से 30 इंच पर निशान लगाएंगे, क्योंकि ये 36 है तो 6 इंच हमारी बेल्ट आ जाएगी बनकर, तो पूरी तैयार 36 इंच हो जाएगी सलवार। 2 इंच हमने उधर भी लगा लिया निशान और दोनों निशानों को हम इस तरह से इंची टेप से या पटरी के द्वारा या इंची टेप को सीधा रखेंगे इस तरह से और चाक के निशान लगा लेंगे। हम सीधे निशान लगाएंगे और हमें इसी लुक में काट लेना है इस तरह से। सीधे निशान के हिसाब से इसकी कटिंग कर लेंगे इस तरह से। अब हम ये वाला पल्ला जो है इसे उठाएंगे और इसके ऊपर से इसी शेप में रख लेंगे, इस तरह से बराबर रखेंगे। अब हम इसकी जो लटक रहती है जिसे आसन कहते हैं वो 9 इंच रखेंगे और छोटी सलवार हो तो 8 इंच भी चल जाती है। ये छोटी है तो इसमें हम 8 इंच रखेंगे। सीधा कट करेंगे इसे। ये कट चुकी है और इसकी एक साइड पे जुड़ा रहता है कपड़ा तो उसे अलग कर लेंगे हम इस तरह से। इस तरह से इसे अलग कर लेंगे और यहाँ पर हमें लिख लेना है कि बनाते समय याद रहे कि इसके पैचे कैसे रहेंगे। देखिए 12 गुणे 1 लिख लिया है हमने। और ये जो इसकी लंगोटी बनती है वो इसी कपड़े में हम बैठा देंगे इस तरह से। इसके अंदर जो जाती लगती है वो इसी तरह से बैठा लेंगे। देखिए ये हमारी जाती बन चुकी है इसमें की और ये हमारी सलवार कट चुकी है। अगर आप लोगों को ये तरीका अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बाय दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।